तो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Infinix Note 11 के अंदर हम क्या ये फ़ोन आपका OTG सपोर्ट करता है या नहीं। तो OTG इसका टेस्ट लेने वाला हूँ मैं सिंपल तरीके से। गाइस मैं इसके अंदर एक OTG Connect करने वाला हूँ। तो गाइस OTG Connect करने के लिए आपके पास OTG होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे गाइस अपनी OTG यहाँ पे साथ लाया हूँ, मतलब पेन ड्राइव है बट OTG सपोर्ट करता है। तो मैं इसको करता हूँ इसके साथ पहले इसके अंदर कनेक्ट। तो गाइस मैं इसको करता हूँ कनेक्ट कनेक्ट। तो गाइस देखते हैं कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेटिंग लिखी जाती है। तो गाइस यहाँ पे आपको जाना है गो सेटिंग्स OTG, जाते हैं हम, इसको करते हैं यहाँ से इनेबल। इनेबल करने के बाद गाइस यहाँ पे अब आपकी फ़ोन के अंदर आपकी OTG Connect हो चुकी है। आप चाहें तो जाके देख सकते हैं इसके फाइल मैनेजर के अंदर जाके। यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको ऑल फाइल पे करना है क्लिक, OTG आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो गाइस OTG पे क्लिक करके आप गाइस OTG का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे ये सब आपको देखने को मिल जाता है। तो गाइस ये फ़ोन OTG सपोर्ट करता है, काफ़ी ईजी तरीके से फाइल कॉपी पेस्ट भी हो जाएंगी। तो गाइस I hope कि आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि क्या ये Infinix Note 11 OTG सपोर्ट करता है या नहीं। हाँ गाइस ये सपोर्ट करता है। तो I hope कि गाइस आपको ये समझ भी आ गया होगा। तो मिलते हैं गाइस आपसे फिर किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए guys bye bye and take care.